आज हम अपने चैनल पर रिव्यू कर रहे हैं और पूरी जानकारी दे रहे हैं Zifi O Tablet के बारे में, जिसे हम Cefixime & Oflaxacin Tablete के नाम से भी जानते हैं। तो आज हम जानेंगे ये टैबलेट कौन कौन सी समस्या होने पर इस्तेमाल की जाती है, इसके डोज कैसे लेने होते हैं और इसके साइड इफेक्ट कौन कौन से हो सकते हैं। तो Zifi O Tablet में कितना है दम, क्या है कम, सब बताएंगे हम। जल्दी से हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं अपने चैनल पर सभी तरीके की दवाइयों का रिव्यू करता रहता हूँ और अच्छी अच्छी जानकारी देता रहता हूँ। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले Zifi O Tablet के बारे में मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देता हूं कि प्रेग्नेंट महिलाएं ध्यान रखें कि वो बिना डॉक्टर की सलाह के इस टैबलेट को इस्तेमाल ना करें और 18 साल से कम उम्र के लोगों के लिए यह टैबलेट नहीं होती है। बिना डॉक्टर की सलाह के वो लोग भी इस टैबलेट को इस्तेमाल ना करें। बात कर लेते हैं इस टैबलेट में यूज़ होने वाले साल्ट कंटेंट्स के बारे में। तो इसके अंदर Cefixime 200 mg होता है और ऑफ्लॉक्सासिन 200 mg होता है। Zifi O Tablet एक बहुत ही अच्छी एंटीबायोटिक टैबलेट है, बस थोड़ी महंगी ज़रूर आती है, लेकिन हमारी कई समस्याओं का बहुत ही अच्छा समाधान है। अब बात कर लेते हैं Zifi O Tablet के फ़ायदे के बारे में कि कौन कौन सी समस्या होने पर यह टैबलेट इस्तेमाल की जाती है। तो टाइफाइड बुखार के साथ साथ अगर सर में भी दर्द होता है या टाइफाइड बुखार के साथ पूरे बदन में दर्द होता है या बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने के कारण जो बुखार आता है उसमें भी बॉडी में दर्द होता है, तो ऐसी समस्या होने पर इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। या हमारे कान में इन्फेक्शन होता है या, या साइनस का इन्फेक्शन होता है, जैसे कोल्ड होना या चेहरे में दर्द होना या हमारी नाक बहना या सर में बहुत ज़्यादा दर्द होना, गले में चुभन या गले का इन्फेक्शन होना या गले में इन्फेक्शन के साथ में गले में सूजन हो जाना या फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाना, इसके साथ साथ में या मूत्र मार्ग में इन्फेक्शन हो जाता है या थायराइड की प्रॉब्लम हो जाती है, ऐसी बहुत सारी समस्याएं होने पर यह टैबलेट इस्तेमाल की जाती है, डॉक्टर हमें देते हैं। तो यह टैबलेट इन समस्याओं के लिए बहुत ही अच्छी होती है, बहुत ही लाभदायक होती है और बहुत ही अच्छा असर करती है। आगे इस टैबलेट के बारे में आपको जानकारी मिलने वाली है, इसके डोजेज और साइड इफेक्ट के बारे में, जो कि आपके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो में दी गई जानकारी थोड़ी सी भी अच्छी लग रही हो तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आपको आगे आने वाले वीडियो में दवाइयों के बारे में भी अच्छी अच्छी जानकारी मिलती रहे। बात कर लेते हैं इस टैबलेट के डोज के बारे में। तो यह टैबलेट सुबह शाम खाना खाने के बाद एक एक टैबलेट ली जाती है। बाकी जो डॉक्टर जैसे बताएं उसी तरीके से दवाई लेनी होती है, क्योंकि यह टैबलेट डॉक्टर जो है पेशेंट की कंडीशन और वेट के हिसाब से देते हैं। अब बात कर लेते हैं इस टैबलेट के सेवन के बाद होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में कि हमें इस टैबलेट को लेने के बाद कौन कौन सी समस्या हो सकती हैं। तो इस टैबलेट को लेने के बाद अगर आपको नोजिया की शिकायत होती है या उल्टियाँ होती हैं या दस्त हो जाते हैं या इंडाइजेशन की शिकायत हो जाती है, ऐसी कोई भी समस्या देखने को मिलती है तो इस टैबलेट को लेना तुरंत बंद कर दें और समझ जाएं कि टैबलेट आपको सूट नहीं कर रही है और अपने डॉक्टर से परामर्श करें। मेरे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी प्लीज़ वीडियो को लाइक करके बता दें, हम समझ जाएंगे। मिलते हैं अगले नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। Thank you so much.